Welcome to the web maths. प्रश्नावली 8.4 का क्वेश्चन 5 का सेवेंथ पार्ट है कि हमें sine theta minus 2 sine cube theta बटा में 2 cos cube theta minus cos theta को हमें tan theta के इक्वल में करना है। तो हम लोग क्या जानते हैं कि इसे हम लोग LHS कहते हैं और इसे RHS। किसी भी एक टर्म को लेकर हम लोग किसी भी एक टर्म को इक्वल कर देंगे। तो मैं अब ले रहा हूँ LHS, तो लिखूंगा LHS से। जिसे भी लेते हैं उसे हमें लिखना पड़ता है ताकि हमारे एग्ज़ाम में टीचर को कोई देखने में दिक्कत ना आए और हमें फुल मार्क्स भी मिल जाए। ठीक है, तो ये हमारा हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, बिल्कुल ईजी। हमें इसमें क्या दिख रहा है, इसमें भी साइन थीटा, इसमें भी साइन थीटा, तो क्यों ना मैं साइन थीटा को क्या कर लूँ, कॉमन ले लूँ। तो साइन थीटा को मैं कॉमन ले लेता हूँ, साइन थीटा कॉमन हो गया। ठीक है, अब साइन थीटा चूंकि कॉमन हो गया तो क्या बचेगा इसमें, सिर्फ 1, क्योंकि sine theta into sine theta 1 कितना आएगा, साइन थीटा के इक्वल, और माइनस इसमें क्या बचेगा, 2 साइन स्क्वायर थीटा। कितने बच्चों को समझ में नहीं आता तो मैं समझा देता हूँ। जैसे 2 साइन क्यू थीटा था और नीचे क्या था, साइन थीटा मैंने कॉमन ले लिया था, तो साइन इसे मैं ऐसे लिख सकता हूँ 2 इंटू साइन थीटा इंटू में साइन थीटा इंटू में साइन थीटा। मैंने ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि ये 3 बार क्यूब लगा हुआ है, तो ये साइन थीटा, तो साइन थीटा से साइन थीटा कट गया, क्या बचा, 2 इंटू साइन स्क्वायर थीटा, तो वही मैंने लिखा था। ठीक है, ये हमने ब्रैकेट लगा दिया। उसी तरह इसमें हमें क्या कॉमन दिख रहा है, कॉस थीटा, तो कॉस थीटा हम लोग कॉमन ले लेंगे। तो अगर कॉस थीटा मैं कॉमन लूँगा तो इसमें क्या बचेगा, 2 इंटू कॉस स्क्वायर थीटा, एक कॉस स्क्वायर घट गया, 3 से क्या हो गया, 2 हो गया, और माइनस कॉस स्क्वायर में से अगर ये पूरे मैं कॉमन ले लूँ क्या बचेगा, सिर्फ 1, तो सिर्फ 1। क्लियर है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, साइन थीटा बटा कॉस थीटा हमारा क्या होता है, टेन थीटा, तो ये हमारा टेन थीटा, और नीचे क्या है, 1 माइनस, अब देखिए 2, मैं साइन स्क्वायर थीटा को क्या लिख सकता हूँ, 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए क्योंकि मैंने ये पढ़ा रखा है बेसिक में कि sine square theta 1 minus cos square theta के इक्वल में होता है।